नमस्कार दोस्तों, welcome to KV classes. KV classes के यूट्यूब चैनल में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न होंगे। दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करो, चाहे यूपीएससी के हो, बीपीएससी हो, बिहार एसआई हो, यूपीएसआई हो, एसएससी हो, रेलवे हो, किसी भी एग्जाम में सिंधु घाटी सभ्यता से क्वेश्चन पूछा जाता है। दोस्तों हम वही क्वेश्चन लेकर आए जो कि बार बार एग्जाम में रिपीट किया जाता है। दोस्तों शुरू से लेके अंत तक देखिएगा, ये पार्ट वन होगा थर्टी क्वेश्चन का। फिर हम जो आपका और भी क्वेश्चन जिसमें मिक्स करेंगे, इसके अलावा जो क्वेश्चन बच जाएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो सारे क्वेश्चन को भी लाएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन उसको भी क्लिक कर दीजिए। तो पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा क्या है, पहला क्वेश्चन क्या है कि हड़प्पा निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंधित है। हड़प्पा निम्नलिखित में से किस किस सभ्यता से संबंधित है। ऑप्शन है आपका सुमेरिया सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, मेसोपोटामिया सभ्यता। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका ये सिंधु घाटी सभ्यता हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता, जिसको हम सैंधव सभ्यता से भी जाना जाता है। आ, मैं आपको बता दूं कि ये जो सभ्यता थी आ, मिस्र और मेसोपोटामिया, मिस्र और मेसोपोटामिया के प्राचीन सभ्यताओं के समकालिक थे। किसके थे, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसके सभ्यता के समकालिक थे। ये थे मिस्र और मेसोपोटामिया का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा कि सिंधु घाटी सभ्यता प्रागैतिहासिक युग से, आदि ऐतिहासिक युग से, ऐतिहासिक युग से या उत्तर ऐतिहासिक युग से। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपको ऑप्शन बी हो जाएगा, आदि ऐतिहासिक युग से। ठीक है, मैं आपको बता दूं कि ये जो आदि ऐतिहासिक युग होता है वो कहाँ से कहाँ होता है। ये होता है आपको पच्चीस सौ बीसी, पच्चीस सौ बीसी से छः सौ बीसी के कालखंड को आदि ऐतिहासिक कांड माना जाता है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का उपयोग किया था। सबसे पहले किसका किया था, सोना, चांदी, तांबा, लोहा। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपको, तांबा हो जाएगा। सर्वप्रथम मानव ने तांबा धातु का उपयोग किया था। अगला क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि, ऑप्शन देख लीजिए आपका, वह नगरीय सभ्यता थी, उसकी अपनी लिपि थी, उसकी खेतिहार अर्थव्यवस्था थी, उसका विस्तार नर्मदा घाटी तक था। इसका आंसर हो जाएगा वह नगरीय सभ्यता थी। मैं आपको बताता हूँ कि जो आपका गैर आर्य था, ये जो गैर आर्य है आपका गैर आर्य, ये क्या था आपको, नगरीय थी, ये आपको नगरीय सभ्यता थी। सिर्फ जो आर्य होगा, आर्य ये आपका क्या होगा, ग्रामीण होगा, इसको भी ध्यान रखिएगा, ग्रामीण होगा। जो गैर आर्य था वो क्या था, नगरीय सभ्यता थी, और जो आर्य होगा सिर्फ वो क्या था, वो ग्रामीण हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व की रखे जाने के महत्वपूर्ण कारक क्या था।
आंसर क्या हो जाएगा इसको? मृत भांड हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से निम्न थी, क्योंकि सारा आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। ऑप्शन ए क्या है? इसके पास विकसित भारी बाहरी जीवन की सुविधाएं थी, ये भी हो जाएगा। इसके पास चित्रलेखीय लिपि थी, ये भी हो जाएगा। इसके पास लोहे और रक्षा शास्त्रों हो जाएगा, ठीक है, शास्त्रों के ज्ञान का अभाव था, और ये सारा ऑप्शन हो जाएगा। ए भी हो जाएगा, बी हो जाएगा, सी हो जाएगा और यहाँ पे डी आपका ऑप्शन राइट, राइट जो इसका आंसर होगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का मुख्य स्रोत है, क्या हो जाएगा? पुरातात्विक खुदाई हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का मुख्य स्रोत था आपको पुरातात्विक खुदाई। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाश डालता है? शिलालेख, पुरातत्व संबंधी खुदाई, बर्तनों के मोहरों पर लिखावट, धार्मिक ग्रंथ। क्या हो जाएगा इसका आंसर? पुरातत्व संबंधित खुदाई हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत वहां पाई गई, क्या पाई गई थी वहां पे? बर्तन, जेवर, हथियार तथा औजार। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन बी है इसका आंसर। सबसे पुराना वेद कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में रिपीट हुआ क्वेश्चन ये कि सबसे पुराना वेद कौन सा है। सबसे पुराना वेद कौन सा हो जाएगा इसमें आपका ऋग्वेद हो जाएगा। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नदी चांदी की उपलब्धता के प्राचीन साक्ष्य मिलते हैं। क्या हो जाएगा आपको? हड़प्पा संस्कृति में हड़प्पा वासियों को चांदी की जानकारी थी और मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के निवासियों के मध्य इसके विधित प्रयोग के साक्ष्य मिलते हैं। ये लोग राजस्थान की जावर और अजमेर खानों से चांदी प्राप्त करते रहे होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आपका क्या हो जाएगा आपको लाल हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा। तो होता क्या कि मृत भांडों को बनाने वाली मिट्टी में रेत का मिश्रण किया जाता था, जिनको पकाने पर यह हल्के भूरे लाल रंग का रूप ग्रहण कर लेती थी। ठीक है, और इसके बाद मृत भांडों के ऊपरी हिस्सों में लाल रंग की पुताई कर दी जाती थी तथा निचले हिस्से में काले रंग विभिन्न प्रकार की चित्रकारी की जाती थी। तो यहाँ पर आपका मिट्टी बर्तन उपयोग किया जाता है लाल रंग का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? ये माना जाता है आपको पूर्व आर्य। क्या से माना जाता है? पूर्व आर्य। देखिए होता क्या कि हुआ था कि मूर्ति पूजा का प्रारंभ पूर्व आर्यकाल से माना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता में मूर्ति पूजा प्रचलित थी और इसके उदाहरण अनेक संभव पुरास्थलों से प्राप्त मातृ देवी की मूर्तियां हैं, ठीक है, मृण मूर्तियां हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन देखिए हमारा है कि निम्नलिखित पशुओं में से किसका किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई मुहर और टेराकोटा कलाकृतियों के निरूपण नहीं हुआ था? गाय। ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जोते हुए खेत की खोज की गई थी कहाँ पे? कालीबंगा में। कहाँ पे? कालीबंगा में किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंधव सभ्यता का महान स्नानघर कहाँ से प्राप्त हुआ है? कहाँ से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सैंधव सभ्यता के महान स्नानघर साक्ष्य मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है और इसकी लंबाई जो है उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, ठीक है, उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण है इसका पचपन, पचपन मीटर और चौड़ाई पूर्व, और ये चौड़ाई जो होगा आपको पूर्व से पश्चिम हो जाएगा आपको पूर्व से पश्चिम तैंतीस मीटर। लंबाई हो गया उत्तर से दक्षिण पचपन मीटर और चौड़ाई पूर्व से पश्चिम हो गया आपको तैंतीस मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशाल स्नानघर किस पुरातत्व स्थल से पाया गया था? अभी तुरंत बताए थे क्या हो जाएगा आपको मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पे ऑप्शन है आलम, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश, लोथल गुजरात, कालीबंगा हरियाणा, रोपड़ पंजाब। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपको? सी हो जाएगा कालीबंगा हरियाणा। देखिए क्या कि कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, ठीक है। ये आपका कहाँ पे स्थित है? हनुमान कालीबंगा जो आपको कहाँ पे स्थित है? ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है और इसकी खोज जो हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। उन्नीस सौ इक्यावन में अमला घोष ने की थी। किसने किया था? आपका अमला घोष ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? ये कहाँ पे स्थित है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। कहाँ पे? ऑप्शन सी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है?
क्या हो जाएगा आपको? बी हो जाएगा, हड़प्पा हो जाएगा, ठीक है। हड़प्पा के अवशेष आधुनिक पाकिस्तान के मॉन्टगोमरी वर्तमान साहिवाल जिले में स्थित है। यह स्थल रावी नदी के तट पर स्थित था, जबकि कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में और लोथल गुजरात प्रांत में तथा आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, आंसर सी हो जाएगा आपको, सौराष्ट्र हो जाएगा। रंगपुर गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में है और प्राक हड़प्पा, हड़प्पा और उत्तर, ठीक है, हड़प्पा कालीन सभ्यता से साक्ष्य मिले हैं। इसके बाद है कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? लोथल हो जाएगा, ये जो कि भारत में स्थित है। ये कहाँ पे? गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नामक नदी के तट पर सरगवल गांव से दो किलोमीटर उत्तर में स्थित है, जबकि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता स्थल लोथल स्थित है। अभी इसका आंसर बताए थे, कहाँ हो जाएगा इसका आंसर? गुजरात में आपको ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था, लोथल हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? महास्थानगढ़ हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में किस हड़प्पा कालीन स्थल से हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ? बनावली। क्या हो जाएगा इसका आंसर? बनावली हो जाएगा। हरियाणा के फतेहाबाद जिले में स्थित बनावली से हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। ये जो BPSC एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरास्थल है। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरास्थल है राखीगढ़ी। क्या हो जाएगा आपको? राखीगढ़ी। राखीगढ़ी हड़प्पा सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा मोहनजोदड़ो के बाद स्थल है। भारत में सिंधु घाटी का दूसरा बड़ा स्थल धौलवीरा है, धौलवीरा, ठीक है, याद रखिएगा। सिंधु घाटी का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है आपको धौलावीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, मातृशक्ति में विश्वास करते थे।
सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे, किसकी पूजा करते थे? ये लोग पूजा करते थे पशुपति की पूजा करते थे। सिंधु घाटी के लोग पशुपति शिव की पूजा भी करते थे और इनका प्रमाण मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मोहर है जिस पर योगी की आकृति बनी हुई है। लास्ट क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, कौन थे? Sir John Marshall. भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देश पर वर्ष 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी के हड़प्पा के तथा वर्ष 1922 में रखालदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो के टीलों का पता लगाया था। ठीक है, तो इसका आंसर आपका सर जॉन मार्शल हो जाएगा, ऑप्शन बी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइए। इसका नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द अपलोड कर देंगे। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद। Thanks for watching.